हेलो गाइस, स्वागत है हमारे channel B S C education lectures में। हम पढ़ रहे हैं B S C final year maths third paper discrete maths. Video शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड वीडियोस पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। B S C final year की और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल की playlist पर जाइए, क्रम से क्वेश्चन सॉल्व करवाए गए हैं यूनिट बाय यूनिट। ठीक है, तो क्वेश्चन है f of x y z is equal to x y dash x z plus x y. तो जो हमने आप लोगों के लिए नियम लिखवाए हैं, वर्ग सम नियम, अवशोषण नियम, डी मार्गन नियम, वो आप लोगों के लिए नियम याद होना चाहिए, तभी ये क्वेश्चन आप लोगों से बनेंगे अथवा नहीं बनेंगे। ठीक है, तो f of x y z is equal to दिया है x y dash plus x z plus x y. ठीक है, तो इस प्रकार अपन जो ये है अपन को दिया गया है, इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं कि ये दोनों साथ में लिख लेंगे, इनको अलग अलग कर देंगे। तो x y dash plus x z plus x एक कोष्टक में, फिर दूसरा कोष्टक लगाया तो दूसरे कोष्टक में x y dash plus x z plus y, मतलब एक्स और वाई को अलग अलग लिख दिया, दोनों कोष्टक अलग अलग कर दिए। ठीक है, फिर इसके बाद ये देखो अपन अब यहाँ पे अपन को ये क्वेश्चन इस प्रकार बनाना है कि ताकि जो अपन ने वो नियम याद किए वो बन जाए, वो नियम लग जाए कहीं ना कहीं से। फिर ठीक है, तो अपन इसको इस प्रकार भी लिख सकते हैं, x y dash plus z plus x, यहाँ से x common ले लिया और ये अपन ने इस प्रकार लिख दिया। ठीक है, तो ये ज्यों का त्यों लिख दो, x y dash plus x z plus y. अब इसको इस प्रकार लिख सकते हैं x plus x into y dash plus z. तो इसमें अवशोषण नियम लग गया, क्यों? क्योंकि जो a हो गया वो हो गया x, a plus a into b, a और ये हो गया अपना b, तो a plus a dot b is equal to ये होता है अवशोषण नियम से। तो यहाँ पे क्या आएगा, x आएगा, x into x y dash plus x z plus y. ठीक है, x into, अब देखो अपन का x into तो कॉमन में चल रहा है। अब देखो यहाँ पे अपन जैसा अपन ने ऊपर जो कोष्टक में अलग अलग किया था ये वाला, तो अब इस प्रकार इसमें भी ऐसा करना है, x y dash plus x into x y dash plus z plus y लिख सकते हैं इसको। मतलब आ, तब अपन ने एक्स और वाई को अलग अलग किया था, अब यहाँ पे एक्स और जेड को अलग अलग कर दो, एक्स वाई डैश साथ में लिख दो, x y dash plus x into x y dash plus z, और ये प्लस वाई दोनों के साथ में हो गया। अब देखो अपन का यहाँ पे अवशोषण नियम लग रहा है क्या, देखो ए ए हो गया x plus a dot b यानी x into Y dash, यहाँ पे is equal to होगा x, ये अवशोषण नियम लग गया यहाँ पे, तो a plus a dot b is equal to a, तो इसके स्थान पर अपन x लिख सकते हैं यहाँ पे, x y dash plus z plus y। अब प्लस वाई का दोनों में मल्टीप्लाई कर दो, X x plus y x y dash plus z plus y plus y से मल्टीप्लाई कर दिया। मल्टीप्लाई करने के बाद x x plus y x plus y plus z. अब देखो यहाँ पे फिर से वही कर दिया, अब एक्स बाई डैश को अलग अलग लिख दिया, x plus z plus y, फिर बाई बाई डैश को इन दोनों के साथ में लिख दिया, तो y dash plus z plus y हो गया। अब यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे अपन को हमने क्या बोला, तो अपन को वो जो नियम याद किया वो बनाना है, तो वो ही बना रहे हैं, x x plus y x plus y plus z. अब यहाँ पे बाई प्लस बाई डैश कर देंगे तो इसकी वैल्यू वन हो जाएगी, इनको यदि साथ में लिख देंगे प्लस जेड, तो y plus y dash equal to one है, तो इन इनकी वैल्यू वन रख दो, ठीक है। तो x x plus y x plus y plus z one plus z हो जाएगा। तो जो ए प्लस वन था, a plus one is equal to one था, तो one plus z is equal to क्या होगा, वन होगा। तो एक्स एक्स प्लस वाई और x into a into a plus b, ये अवशोषण नियम बन गया। तो a into a plus b is equal to one a होता है, तो a into a plus b यानी कि ए एक्स हो गया, ये हो गया अपना आंसर। आ गया होगा हमारे ख्याल से क्वेश्चन समझ में। तो आप लोग वो नियम याद कर लीजिएगा, तभी क्वेश्चन समझ में आएंगे अथवा नहीं आएंगे, ठीक है। Thank you.